दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने रविवार रात एक एनकाउंटर के बाद खालिस्तानी आतंकी अर्शदीप उर्फ डल्ला के दो एसोसिएट्स को गिरफ्तार किया है। दरअसल स्पेशल सेल की टीम को जानकारी मिली थी कि अर्शदीप डल्ला के जो दो शूटर्स हैं वो मयूर विहार इलाके में आने वाले हैं। इसी जानकारी के आधार पर पुलिस की टीम यहीं मयूर विहार फ्लाईओवर के पास पहुंची। दोनों शूटर्स यहीं बाइक पर इस रास्ते से आ रहे थे और जब पुलिस ने दोनों को रुकने का इशारा किया, अपने आप को फंसता देख दोनों शूटर्स ने पुलिस के ऊपर फायरिंग करना शुरू कर दिया। पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग की और इस फायरिंग में एक शूटर के पैर में गोली भी लगी है। और ये एनकाउंटर काफी बड़ा था क्योंकि आप देख सकते हैं तस्वीरों में 16 राउंड जो गोलियां थी वो दोनों तरफ से यहां पर चली हैं। फिलहाल दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है, दोनों से पूछताछ की जा रही है। शुरुआती जानकारी जो मिल रही है उसके मुताबिक स्पेशल सेल के सूत्रों ने बताया कि जो दोनों शूटर्स थे वो दिल्ली में किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने वाले थे। इसके अलावा किसको एक पंजाबी सिंगर भी इनके निशाने पर था। इतना ही नहीं, दोनों पंजाब में एक केस में पेरोल पर फरार चल रहे थे। फिलहाल दोनों से पूछताछ की जा रही है और यही जानने की कोशिश की जा रही है कि आखिरकार दिल्ली के अंदर वो कौन से लोग थे जिन जो इनके टारगेट पर थे और इसके अलावा वो पंजाबी सिंगर कौन था जो इनके टारगेट पर था। दोनों से लगातार पूछताछ की जा रही है। आपको बताना चाहूंगा कि जो अर्शदीप डल्ला खालिस्तानी आतंकी है वो कनाडा में बैठकर ऑपरेट करता है और जो उसके एसोसिएट्स हैं वो भारत में अलग-अलग गतिविधियों को अंजाम देते हैं। फिलहाल दोनों से लगातार पूछताछ की जा रही है। इससे पहले भी दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने प्रगति मैदान के पास एनकाउंटर के बाद दो शूटर्स को गिरफ्तार किया था। यानी कि अर्शदीप डल्ला बैठा तो कनाडा में है, लेकिन भारत में जो उसकी गतिविधियां हैं गैर कानूनी वो लगातार चलती रहती हैं। फिलहाल दोनों से पूछताछ की जा रही है और ये जानने की कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो किस बड़ी वारदात को दिल्ली में अंजाम देने वाले थे। कैमरामैन अजीत चाको के साथ मनोज वर्मा, ABP News, Delhi.